हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे SOIL ENGINEERING का फर्स्ट पार्ट। लगभग यहाँ पर दो पार्ट आएगा SOIL के अंदर। तो SOIL के अंदर दो पार्ट के अंदर हम डिस्कस कर लेंगे कि PSC असिस्टेंट इंजीनियर के अंदर कौन-कौन सा पोर्शन बहुत ज़्यादा SOIL के अंदर इम्पोर्टेंट है और उसी को देखते हुए ये वीडियो बनाया गया है। तो पिछला वीडियो में हम बोले थे कि हर एक टॉपिक से जहाँ जहाँ इम्पोर्टेंट रहेगा, कौन सा टॉपिक कितना जगह से क्वेश्चन आ सकता है, कौन कौन सा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको ही हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज उसी के लिए फर्स्ट वीडियो है। तो वीडियो के बहुत ज़्यादा शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और अच्छे से वीडियो को देखिए और अच्छा से जो जो टॉपिक यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा उसको थॉरोली वहाँ से बुक, कोई एक स्टैंडर्ड बुक लेकर पढ़िए या अदर्स कोई यूट्यूब चैनल का रेफरेंस ले, ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो Soil Mechanics के अंदर हम लोग का जो क्लासिफिकेशन ऑफ SOIL है, फर्स्ट पार्ट ऑफ SOIL है, वहाँ से हमको प-, पढ़ना है कौन कौन सा चीज़, टाइप्स ऑफ SOIL, कौन कौन सा टाइप बेसिकली पढ़ना है, alluvial soil, aeolian soil, lacustrine soil, marine soil, glacier soil, organic soil. Organic soil के अंदर जो लॉस, लॉसेस SOIL, माल और पीट जो होता है, ये तीन चार गो SOIL हम लोग को देखना होगा। और ये जो हम पॉइंट आउट कर दिए हैं, ये पॉइंट आउट करने के बाद इसको अच्छा से देख लेना कि कौन सा SOIL डिपॉजिट होने के कारण ये, ये SOIL का फॉर्मेशन आता है। तो ये हो गया टाइप्स ऑफ SOIL के पार्ट। नेक्स्ट क्या है, क्लासिफिकेशन ऑफ ग्रेन साइज। तो ग्रेन साइज हम लोग जब पढ़े थे SOIL के अंदर, मेरा वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहाँ पर भी तुम लोग जाकर देख सकते हो। तो ग्रेन साइज क्या था, जो फाइन ग्रेन है, कोर्स ग्रेन है, उसके बाद मीडियम कोर्स ग्रेन है, मीडियम सैंड है, फिर सैंड का जो साइज का पार्टिकल्स है, वहाँ पर जो एक चार्ट है देखना, वो चार्ट को अच्छा से देख लेना क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन आने का बहुत ज़्यादा चांस है इस बार। नेक्स्ट क्या है, क्लासिफिकेशन ऑफ प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी मतलब क्लासिफिकेशन ऑफ क्लासिफिकेशन या हम लोग बोल सकते हैं कंसिस्टेंसी इंडेक्स एक चार्ट है। फिर हम लोग का एटरबर्ग लिमिट है, एक ग्राफ है वहाँ पर। ऑल चार्ट आर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा चार्ट को अच्छा से रीड करना, चार्ट से जो भी एनालाइज किया गया है डाटा उसको अच्छा से देखना। तो जो एटरबर्ग लिमिट है, लिक्विड लिमिट, प्लास्टिक लिमिट, उसके बाद हम लोग का जो एलाइन इक्वेशन है, वहाँ से कौन कौन सा SOIL को कौन सा क्लासीफाई के अंदर हम लोग करते हैं, तो उसको अच्छा से देख लेना। वहाँ पर टोटली वो जगह को थॉरली पूरा स्टैंडर्ड बुक लेकर पढ़ना।
इसके बाद बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है कि श्रिंकेज रेशियो। बहुत स्टूडेंट क्या करता है, श्रिंकेज रेशियो को छोड़ देता है। तो श्रिंकेज रेशियो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और पीएससी का एक फेवरेट टॉपिक है ये श्रिंकेज रेशियो, इसको अच्छा से पढ़ना। यहाँ से हम लोग को क्या देखना पड़ेगा, यहाँ से इसके बाद हम लोग का सेंसिटिविटी क्या होता है, सेंसिटिविटी का ऑल कंडीशंस देखना कि कौन सा SOIL को कितना सेंसिटिव बोला जाता है, कौन कौन सा रेंज रहने के कारण। हम बार बार बोल रहे हैं पीएससी के अंदर जो हम लोग का रेंज जो वैल्यू है, रेंज के अंदर जो जो क्वेश्चन आता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है पीएससी के अंदर। इसके बाद जो हम लोग का एक्टिविटी, एक्टिविटी ऑफ SOIL, मतलब कौन सा SOIL कितना रेंज रहने के कारण एक्टिवेट हो सकता है, इनएक्टिव रह सकता है, वो भी एक चार्ट है, उसको भी अच्छा से देखना, ठीक है। इसके बाद हम लोग का क्लासिफिकेशन ऑफ क्ले मिनरल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्ले मिनरल के अंदर हम लोग को क्लासिफिकेशन किया गया है तीन टाइप का, केओलोनाइट, मॉल्ट मोलिनाइट और इलाइट। ये सब कौन कौन सा बॉन्डिंग के अंदर रहता है, जैसे हम देखो छोटा छोटा करके हम लिखने के लिए ट्राई किए हैं कि केओलोनाइट क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड के अंदर होता है, मॉल्ट मोनोनाइट क्या होता है, वाटर बॉन्ड के अंदर रहता है, इसके बाद इलाइट के अंदर पोटेशियम आयन का बॉन्ड रहता है। तो ये सब जो चीज़ है, ये बॉन्डिंग कौन कौन सा बॉन्डिंग है, फिर इसका शेप कैसा होता है एंड स्ट्रक्चरल ANALYSIS, इसको बहुत अच्छा से देख लेना, ठीक है, कि केओलोनाइट से कौन कौन सा क्वेश्चन आ सकता है कि केओलोनाइट क्या होता है, इसका फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होता है, स्ट्रक्चरल उसका ANALYSIS कैसा होता है, कौन कौन सा बॉन्डिंग रहता है, मतलब थोरोली वहाँ से जो जो क्वेश्चन ये क्वेश्चन को अच्छा से देख लेना। इसके बाद नेक्स्ट क्या है, फेज सिस्टम। तो फेज सिस्टम हम लोग जानते हैं SOIL के अंदर तीन गो फेज सिस्टम होता है इन नॉर्मल कंडीशन के अंदर, फिर सैचुरेटेड रहेगा, पार्शियली सैचुरेटेड रहेगा, तो कौन कौन सा फेज के अंदर रह सकता है, दो फेज भी हो सकता है, तीन गो फेज भी हो सकता है, तो उसको अच्छा से देखना कौन कंडीशन के अंदर कितना फेज रह सकता है। इसके बाद जो रेंज होता है, वॉइड रेशियो, हम डायरेक्टली नहीं बोलेंगे कि वॉइड रेशियो पढ़ो, पोरोसिटी बोलो, डिग्री ऑफ सैचुरेशन पढ़ो, ये सब कॉमन क्वेश्चन है, ये पढ़ना ही है। इसके साथ साथ पढ़ना है कि ये जो वॉइड रेशियो है, पोरोसिटी है, डिग्री ऑफ सैचुरेशन है, इसका रेंज कितना से कितना वेरी कर रहा है, तो सब का रेंज एक बार अच्छा से देखना, क्योंकि एक रेंज से क्वेश्चन आ सकता है इस बार। नेक्स्ट क्या है, coefficient of curvature. Coefficient of curvature मतलब सी सी का एक फॉर्मूला है, फिर coefficient of uniformity C U का एक फॉर्मूला है, D sixty by D ten ऐसे करके फॉर्मूला जो है, फिर D thirty whole square by D sixty by D ten, ये सब फॉर्मूला को अच्छा से देखना और कौन कौन सा फॉर्मूला के लिए कौन कौन सा SOIL एप्लीकेबल होता है वो भी देखना। इसके बाद क्या है, कंसिस्टेंसी इंडेक्स चार्ट जो एक आता है, कंसिस्टेंसी इंडेक्स चार्ट, कौन सा चार्ट रहने के कारण कितना वैल्यू करें अंदर SOIL के अंदर क्या क्या हम लोग बोलते हैं, उसको भी एक कंसिस्टेंसी चार्ट के अंदर देख लेना। नेक्स्ट क्या देखना, नेक्स्ट है SOIL क्लासिफिकेशन, कौन कौन सा SOIL क्लासिफिकेशन देखना है, वेल ग्रेडेड है या पुअर ग्रेडेड है या सिल्टी ग्रेडेड है या क्लेई ग्रेडेड है। तो यहाँ पर हम लोग जी एस एम सी ऐसे करके कुछ कुछ डाटा हम लोग का है जो हम लोग का सी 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 यू के ऊपर हम लोग डिफाइन करके SOIL का क्लासिफिकेशन करते हैं। तो उसको भी एक बार देख लेना कि कौन कौन सा SOIL के अंदर क्या क्या रहने के कारण उसको हम लोग वेल ग्रेड बोल सकते हैं, पुअर ग्रेड बोल सकते हैं, सिल्टी ग्रेडियंट बोल सकते हैं। तो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। तो इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे कि हम लोग का क्या है, हम लोग का परमिबिलिटी है। तो परमिबिलिटी के अंदर हम लोग को जो जो चीज़ पढ़ना है वो है परमिबिलिटी का इक्वेशंस जो होता है बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन आता है, कोई रिलेशन बोल देगा, कोई रिलेशन से बोल देगा कि ये ये जो एक चीज़ है इसके साथ ये बेस्ट मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इसको अच्छा से जो हम लोग का प्रोबेबिलिटी इक्वेशन है उसको देख लेना। इसके बाद है कोफिशिएंट ऑफ परमिबिलिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत इंपॉर्टेंट ये फार्मूला है। ये फार्मूला को अच्छा से रीड करना और ये जो हर एक टर्म है ये टर्म के साथ कौन कौन सा रिलेशन के कर रहा है, मतलब परमिबिलिटी की कोफिशिएंट कर रहा है, उसको एक बार देख लेना। यहाँ से क्वेश्चन आने का चांस है। फिर इसके बाद है constant head and falling head permeability. Constant head falling head के अंदर सिर्फ पढ़ना है कि कौन सा SOIL के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है और फार्मूला को थोड़ा बहुत टाइम मिले तो देख लेना। इसके बाद हम लोग का क्या है सीपेज ANALYSIS. सीपेज ANALYSIS के अंदर क्या पढ़ना है, फ्लो, इक्विपोटेंशियल लाइन, फिर Laplace equation. Flow line, equipotential line और लैप्लास इक्वेशन, ये तीन गो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको एक बार अच्छा से देख लेना कौन कौन सा कंडीशन के अंदर कौन कौन सा चीज़ होता है। इसके बाद इंपॉर्टेंट एक चीज़ है कि एग्जिट ग्रेडियंट क्या होता है, क्रिटिकल हाइड्रोलिक ग्रेडियंट क्या होता है, सीपेज प्रेशर क्या होता है। और नेक्स्ट क्या पढ़ना है, नेक्स्ट पढ़ना है कंडीशंस ऑफ वाटर टेबल। तो वाटर टेबल के कारण यहाँ पर क्या क्या चेंजेस होता है उसको देखना है। और एक चीज़ हम यहाँ पर लिखने के लिए भूल गए, उसको नोट डाउन कर लो, वो है पाइपिंग फेलियर। जो हम लोग का हाइड्रोलिक डैम, डैम के अंदर जो फेलियर होता है, जो, जो सीपेज के कारण फेलियर होता है, वो फेलियर को अच्छा से देखना, वहाँ पर से फेलियर के अंदर क्वेश्चन आता है। इसके बाद नेक्स्ट क्या है हम लोग का, नेक्स्ट है कॉम्पैक्शन एंड कंसोलिडेशन। कॉम्पैक्शन के अंदर क्या पढ़ना है हम लोग का, ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट का ग्राफ अच्छा से देखना, वो हर एक मेथड देखना, कौन कौन सा मेथड के लिए कितना टेम्परेचर, कितना हम लोग का मतलब एजम्पशंस लेना पड़ता है, उसको एक बार देख लेना। जीरो एयर वॉइड लाइन देखना, factor zero air void line के अंदर एक ग्राफ है उसको भी देखना। जो कौन कौन सा, का, कौन कौन सा कारण हम लोग का जो कॉम्पैक्शन है, कंसोलिडेशन है, वो कौन कौन सा फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है, तो उसको एक बार देखना, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद consistency index, compression index, CC, MV, volumetric जो हम लोग का इंडेक्स होता है एम वी, ठीक है। ए भी क्या होता है, ए भी हम लोग का क्या होता है, इसको एक बार देखना। ऑल रिलेशंस, यहाँ से जो सीसी है, एम भी है और ए भी है, यहाँ से तीन को जो रिलेशंस है, ये हर एक का फॉर्मूला को अच्छा से देखना और ये रिलेशन को एक बार अच्छा से देखना, ये रिलेशन से क्वेश्चन आ सकता है। इसके बाद है टर्जागिस एजम्पशंस, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दो साल के अंदर आया नहीं था, नहीं ये साल के अंदर बहुत चांस है कि इसका क्वेश्चन आएगा। कि टर्जागिस का जो एजम्पशंस है, ये एजम्पशंस को पूरा अच्छा से रीड करना है, ठीक है, कौन कौन सा एजम्पशंस लिया है उसको देखना है। इसके बाद नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट जो चीज़ आता है यहाँ से न्यूमेरिकल आता है कि डिग्री ऑफ कॉम्पैक्शन।
ठीक है, डिग्री ऑफ कॉम्प्रेशन के अंदर जो लेयर होता है वो, वो हम लोग का वह सिंगल ड्रेनेज हो सकता है या डबल ड्रेनेज हो सकता है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आ सकता है ये फार्मूला के अंदर, ये फार्मूला को अच्छा से देखना और सिंगल ड्रेनेज का केस देखना, डबल ड्रेनेज का केस देखना। इसके बाद नेक्स्ट जो चीज़ है वो है सेटलमेंट। सेटलमेंट का जो फार्मूला है वो सेटलमेंट का फार्मूला को अच्छा से देखना, वहाँ से डायरेक्टली जो न्यूमेरिकल है, छोटा न्यूमेरिकल वहाँ पर से दे देता है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग का और एक चीज़ है वो क्या है, वाटर जो total stress, pore water pressure और इफेक्टिव स्ट्रेस। यहाँ से हम लोग को क्या है, वाटर टेबल इफेक्ट सिर्फ देखना है कि वाटर टेबल ग्राउंड के मतलब जो नीचे है, कुछ एक पार्टिकुलर डेप्थ के नीचे है, वहाँ पर रहने के कारण क्या होता है, ऊपर रहने के कारण क्या हो सकता है, या वाटर टेबल के कारण, वाटर टेबल बढ़ने के कमने के कारण जो हम लोग का टोटल स्ट्रेस है, पोर वाटर प्रेशर है, इफेक्टिव स्ट्रेस है, ये क्या क्या इफेक्ट आता है। तो ये सब था हम लोग का जो Soil Mechanics का फर्स्ट पार्ट। आशा करते हैं फर्स्ट पार्ट के अंदर जो भी टॉपिक है ये पूरा पूरी क्लियर हुआ है। और आशा रखते हैं ये जो टॉपिक हम डिस्कस किए हैं यहाँ से मैक्सिमम क्वेश्चन या 90% क्वेश्चन यहाँ से ही आ जाएगा। और क्या सेकंड वीडियो में हम डिस्कस करेंगे शियर स्ट्रेंथ ऑफ SOIL, इसके बाद अर्थ प्रेशर, इसके बाद हम लोग का जो फाउंडेशन का पार्ट है उसको और SOIL स्टेबलाइजेशन देखेंगे। इसके बाद हम लोग जो एक जो हम लोग का इन्वेस्टिगेशन है SOIL का वो उसको भी हम लोग देखेंगे। तो ये चार पांच जो टॉपिक बच गया वो सेकेंड चैप्टर के अंदर हम क्लियर कर देंगे। तो यही वीडियो था आज का। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और जुड़े रहिए CIVIL ENGINEERING ACADEMY channel के अंदर। और सबका PSC का एग्ज़ाम जो है वो अच्छा जाए, हम एश्योर कर सकते हैं। ऐसे करके पढ़ाई करेंगे तो एग्ज़ाम अच्छा जाने है, जाना ही है और एक अलग से कॉन्फिडेंस मिलेगा। ठीक है, तो जो हम लोग का एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो ये जो टॉपिक हम डिस्कस किए हैं इसको रीड आउट करो, इसको अच्छे से नोट डाउन करो और ये जो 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 टॉपिक हम बोले हैं वो टॉपिक को अच्छे से बार बार रिवीजन करते जाओ, कौन कौन सा क्वेश्चन आया है उसको देखो और एक स्टैंडर्ड बुक को कॉन्टीन्यूसली रिवाइज करते जाओ। ठीक है, क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते जाओ और रिवाइज करते जाओ। तो ऐसे ही करके हम लोग का जो है एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, हम ऐसी और कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो, वीडियो बहुत जल्दी आएगा, जुड़े रहिए ये चैनल के ऊपर और बहुत ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.